क्या लड़कियों को भी नाइटफॉल होता है? भी हमने इसलिए लगाया क्योंकि हम जानते हैं कि लड़कों को होता है, ये बात लड़के भी समझते हैं और लड़कियां भी समझती हैं, लेकिन लड़कियों को होता है या नहीं होता है, उनको कैसा महसूस होता है अगर होता है तो, और क्या नहीं होता है ये भी समझना है, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। सो मेरा नाम है एकता और आप देख रहे हैं बहुत ही प्यारा सा चैनल study with me. सबसे पहले हम यही जान लेते हैं कि ये होता क्या है। तो देखिए, जब भी रात में आप सोते हैं तो ज़्यादातर ऐसा होता है कि कोई थॉट चल रहा होता है आपके ब्रेन में, ठीक है, जो कि किसी लड़की को लेके हो सकता है, ठीक है, या फिर खुद को ही जैसे कि मास्टरबेट करते हैं, ऐसा भी होता है बहुत सारे लोगों में, या फिर हम समझ सकते हैं कि सेक्सुअल थॉट अगर आपके माइंड में चल रहा है तो मोस्टली क्या होता है कि आपको नाइटफॉल होता है, ठीक है। लेकिन कभी-कभार क्या होता है कि आपने कुछ नहीं सोचा है लेकिन फिर भी ऐसा हो जाता है कि आपका जो लिक्विड है, जो सीमन है, वो बॉडी से बाहर निकल जाता है और आपको पता भी नहीं चलता है। तो ये देखिए कुछ कारण ये है, या तो आपको कोई थॉट है, या फिर आपने कुछ पढ़ा है, या फिर कुछ देखा है, ठीक है, या फिर आपको खुद से ही कुछ स्टिमुलेशन फील हो रहा है। कभी-कभी कपड़े भी स्टिमुलेट कर देते हैं तो उसकी वजह से भी हो सकता है। और एक और कारण होता है जो कि मेन है और बिल्कुल नेचुरल है कि देखिए कोई भी जो टंकी है, मान लीजिए जब वो भर जाती है, फुल हो जाती है, तो क्या होता है, ओवरफ्लो होता है। तो इसी तरीके से होता है कि जब मेल्स में जो सीमन है उसका प्रोडक्शन होते होते वो आ, पूरी तरीके से समझिए वो जगह है जहाँ पे वो स्टोर होते रहते हैं स्पर्म, तो जब वो फुल हो जाती है, ठीक है, ओवरफ्लो होने लगता है, तो इसीलिए उसको खाली करना ज़रूरी होता है। तो इसीलिए क्या होता है, ये नाइटफॉल होता है लड़कों में। अब देखिए लड़कियों में क्या होता है, लड़कियों में सीमन तो होता नहीं है, तो होता क्या है कि आ, जो लड़कियां होती हैं उनको भी नाइटफॉल होता है, लेकिन मैं जो आपको बता रही हूँ कि बहुत सारी लड़कियों को पता ही नहीं चलता है। आज जो मेरा वीडियो देखेंगे उनमें भी बहुत सारी लड़कियां शायद हो सकता है कमेंट करें कि उनको नहीं होता है, क्योंकि बहुत सारी लड़कियों को नहीं पता चलता है और ज़्यादातर को नहीं ही पता चलता है। क्यों? क्योंकि देखो जो लड़कियां होती हैं ना, उनमें जो उनका गर्भाशय है वहाँ से उसकी सफाई होती रहती है, जो वजाइना है, जो ट्यूब है, उसकी भी सफाई होती रहती है, ठीक है। ये एक नेचुरल सा प्रोसेस है और ऑटोमेटिक ही चलता रहता है, ठीक है। अब अब होता क्या है कि जब इनकी सफाई होती है तो कोई ना कोई लिक्विड होगा, है ना, वो हल्का फुल्का ये हो सकता है सॉलिड जैसा हो, मतलब सॉलिड नहीं, सेमी सॉलिड समझिए, थोड़ा गाढ़ा हो सकता है, चिपचिपा हो सकता है, इस तरीके का हो सकता है। तो उन लड़कियों को क्या लगता है कि वो जो डिस्चार्ज है, ठीक है, वही निकल रहा है, उनको ऐसा महसूस ही नहीं होता है कि उनका नाइटफॉल हुआ है, ठीक है। रात में लिक्विड निकलने को ही नाइटफॉल फॉल बोलते हैं, ठीक है। तो मतलब क्या है कि उनको ये चीज़ पता ही नहीं चलती है क्योंकि उनका डिस्चार्ज होता ही रहता है, दिन में भी हो जाता है, रात में भी होता रहता है, कभी भी होता रहता है, तो उनको आदत सी होती है। लेकिन कुछ कभी कभार आपने नोटिस भी किया हो तो जब भी आपका नाइटफॉल होता है तो उस समय क्या होगा कि जो लिक्विड होगा वो ज़्यादा होगा। लेकिन कुछ लड़कियां बोलेंगी कि उनको हमेशा होता है, तो क्योंकि हमेशा ही नाइटफॉल होता है, तो इसीलिए थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है लड़कियों में, क्योंकि देखिए पूरी तरीके से जो उनका अंडरगारमेंट है वो वेट हो जाता है नीचे से, तो वो क्या है कि लड़कों के कंपैरिजन में जो लिक्विड है वो उतना नहीं निकलता है, लड़कों का ज़्यादा लिक्विड निकलता है जो सीमन है, लेकिन लड़कियों का जो लिक्विड है वो बहुत ही कम निकलता है, ठीक है। तो वो समझ नहीं पाती हैं, कुछ उनका डिस्चार्ज भी होता है तो उनको समझ में नहीं आता है। अब कैसा महसूस होता है, कुछ लोग ऐसे भी पूछते हैं, तो देखिए ये लड़कियों के लिए भी अप्लाई हो सकता है कि उनके माइंड में भी कोई ना कोई थॉट चल रहा हो, हो सकता है उसके पार्टनर को लेके चल रहा हो, कुछ उन्होंने कुछ वीडियोस देखे हों, कुछ फोटोज़ देखे हों, या फिर कुछ सुना हो जो कि एक्साइटेड करने वाला हो उनको, तो इस वजह से भी आपके माइंड में जो चलता रहता है तो वो सारी घटनाएं आपके साथ होने लगती हैं, ठीक है। आपका जो ब्रेन है आपको ऐसा फील हो रहा है कि आप किसी के साथ कुछ कर रहे हैं, मतलब कोई सपना आ रहा है, है ना, ऐसा उनको फील होता है और ये लिक्विड निकल जाता है। किसी किसी को सपना नहीं भी आता है तो भी निकल जाता है, ठीक है। तो ये बिल्कुल ही नेचुरल सा प्रोसेस होता है। अब कंपेयर करें तो लड़कों में क्या होता है, ये इसकी ये समझिए फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होती है, लड़कियों में कम होती है। कैसा महसूस होता है तो यही समझिए कि आ, कुछ पता ही नहीं चलता है बहुत सारी लड़कियों को, कुछ को हो सकता है ऐसा महसूस हो रहा हो उस समय की कोई सपना देख रहे हैं, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। तो मेनली कुछ इतना ज़्यादा महसूस होता नहीं है। अब बात करें तो कि इसका कलर कैसा होता है, तो देखिए कलर और इसकी कंसिस्टेंसी की बात करते हैं तो जो नॉर्मल जो चिपचिपा सा लिक्विड होता है, जब फीमेल जब अराउज होती है तो कुछ कुछ उसी तरीके का लिक्विड होता है ये भी, तो वही होता है, उसका कोई कलर भी स्पेसिफिक नहीं होता है। ये समझिए ट्रांसपेरेंट सा हो सकता है, हल्का सा वाइटिश भी हो सकता है, ओके, क्योंकि इसके साथ सारे जो डिस्चार्ज हैं वो भी मिक्स होके आ रहे हैं। लड़कों का तो ऑब्वियसली बात है वाइटिश ही होता है उनका सीमन, क्योंकि उसमें स्पर्म एंड उनका जो लिक्विड है जो कि ग्लैंड से आता है तो उनको मिला के एक चिपचिपा सा लिक्विड बनता है, ठीक है। तो ये आपको डाउट क्लियर हुए होंगे कि क्या लड़कियों में भी होता है या फिर नहीं होता है। और आशा करूँगी कि वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना जिसके साथ आप कंफर्टेबल हैं, एंड नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.